बिग बोस 14 में कुछी दिन पहले हुआ था घर में हो रही चोरियों पे बवाल जी हाँ घर में चोरिया बहुत सारे कंटेस्टेंस ने की थी लेकिन बिग बोस ने ये मुद्दा उठा के कैप्टन के सर डाल दिया एपिफिस की चोरी के बाद और इस बात का कैप्टन को अभी तक कुछ आइडिया ही नहीं है तो चलिए जानते हैं इसी से रिलेटेट घर में हुआ एक फणी इंसिडेंट जहां बटवरा कैप्टन सी टास्क के दूसरे दिन कविता बाहर बैट के योगा कर रही थी तभी गर्मी के मारे कैप्टन को याद आया एपिफिस जह कविता ने चाबी से अपना फ्रिच कोल के टिन निकाल दिया लेकिन चाबी मुट जाने के कारण कविता से लौक बंद नहीं हुआ वही कविता मदद के लिए आवाज लगाती है और पास बैठे अली गोनी आ जाते है कविता की हेल्प करने चिदेर में आसानी से चाबी से ताला बंद कर देते हैं जिसके बाद खड़े होते वक्त फ्रिच के उपर वाला कैमरा लग जाता है अली के सर पे और अब उसी एपिफिस को पीने के लिए कविता को लेनी पड़ी अली की मदद वही अली भी सोच रहे होंगे कि ये तो बिना चाबी के में खोल के एपिफिस दे देता वही जीम एरिया में पड़े वेट को उठा के कविता चाबी ठीक करने का परयातना करती है जहां वेट चाबी की जगे कविता की उंगली पे लग जाता है वही कविता की आवाज सुन अली भी कविता से पूछेंगे कि आपको ज्यादा लगी तो नहीं तो व्यूर्ज इसी एपिफिस के फ्रिच की चाबी ने बदल दिया है कल के जगड़े को आज की दोस्ती में तो कविता और अली दुश्मनी छोड़ के दोस्ती का हाथ बढ़ा चुके है यही देखने मिलेगा हमें दो दिन चले कैप्टन सी टास्क में भी तो व्यूर्ज कैसा लगा एक दूसरे को चोट लगते देख अली और कविता का एक दूसरे की तरफ यह जेश्चर